आज मैं बंगला साहब गुर्द्वारा में आया था जो कि दिल्ली में है और यहाँ पर हमने एक चीज़ दिखा जो कि हमें बहुत अचम्बित किया पले आप गुर्द्वारा देखो यह दो को गुर्द्वारा का भीश कितना अच्छा लग रहा है ना यह और इसके नीचे ब फीश है इतना बड़ा बड़ा फीश है और यह तला बहुत ही बड़ा है और इस कोने से पानी जाता है और एक कोने की तरफ पानी निकल जाता है और इसमें इतना सारा फीश है इतना सारा फीश है कि मत पुछो आप उससे देखकर आप उसमें पैर भी रखोगे तो आपको क यहां बेकर कुछ नहीं करेगा और यहां बाल पिला बहुत ही बढ़ा बढ़ा और इसमें बढ़ा से सेलेवच छोटा चोटा थी हाए अभर फीस यहां बढ़ है और था यहां go पर देखने को मिलेगा यह देख सकते हो आगे आपको कच्छुआ दिख रहा होगा यह दूसरे टाइप कच्छुआ है मतलब लगता है दूसरे देश से लाया गया है और इसमें रख दिया गया है और वो लोग धन्री में धूप सेक रहा है एक गुरुद्वारा का भीउज है और चोटा चोटा लग रहा है उपर गुरुद्वारा यहां पर देख की बहुत ही बड़ा फीश जोंकी लगता है दस कीलों का होगा इतना बड़ा फीश है यह और यह हम लोग को देखकर नहीं भागरा है उसमें आपको एक जगा ही नहीं बलकि हर जगा ฉख आपको फीश फीछ देखने को मिलेगा यहां एक पोखरा टाइप का बना हुआ है जो की बहुत ही पाड़ा है और इसमें रंगीत देख सकते हैं यहां से लेकर यहां तक पूरा फीछ है इसमें पूरे पोखड़े में आपको फीछ फीछ देखने हो के मिलेगा हमें देखकर अचम भी तरह बाई कितना लोग यहां पे जाते हैं इसको देखते उपर से आते हैं दर्शन करके और यहां देखने लगते हैं यह देखो बच्चा है बहुत कीट है बहुत खेल रात है इसके साथ और इसे कुछ दो फिर भी नहीं खाता है हमको लगता है इसे दूसरा दाना वह एक रह द दिल्ली आया तो इस गुर दुआरा में जरूर आए एक बार आपको एक बार देखना जरूर चाहिए किस तरह का नाजारा है और यहां पर देखे सब लोग बैठ कर यही देख रहा था हम भी यहां पर बैठ कर देख रहे थे और वीडियो बना रहे थे इसमें कुछ लोग नहीं आते हैं लेकिन अभी ठांट का ताइम है तो कोई नहीं नहीं आरा है